Hello everyone, welcome to food fifteen. तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ पालक आलू की सब्ज़ी। बहुत ही टेस्टी और कम टाइम में आप झटपट बना सकते हैं और बहुत फ़ायदेमंद पालक का सीज़न आ गया है। तो चलिए रेसिपी देख लें। तेल गरम हो गया, इसमें जीरा डाल रही हूँ, चॉप किया हुआ लहसुन डाल रही हूँ, हरी मिर्च एक दो डाल रही उसके बाद चॉप किया हुआ प्याज डाल रही हूँ, इसे मिक्स कर लें, अच्छे से सौटे कर रही हूँ। इसे अच्छे से सौटे करने के बाद आलू चॉप किया हुआ डालें। चॉप किया हुआ आलू डाल रही हूँ। इसे एक से दो मिनट इसे मिक्स करना है। अच्छे से मिक्स हो गया, इसमें नमक स्वाद अनुसार डालें और इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद इसे ढक कर एक से दो मिनट कुक करें। और दो मिनट के बाद ये अच्छे ब्राउन हो गया, गोल्डन प्याज, आलू गल गया, हाफ पक चुका है। इसमें मसाला डालें, हाफ टी स्पून हल्दी डाल रही हूँ, लाल मिर्च डाल रही हूँ हाफ टी स्पून, ये काली मिर्च हाफ से टीस्पून, जीरा हाफ टी स्पून डाल के मिक्स कर लें। ये चॉप किया हुआ टमाटर डाल रही हूँ एक, और इसे भी मिक्स करना है। एक से दो मिनट अच्छे से भूनना है, इसे मसाला भी अच्छे से भून जाए और टमाटर भी सॉफ्ट भुना जाए। इसमें मसाला अच्छे से भुनने के बाद चॉप किया हुआ पालक डालना है। पालक डाल रही हूँ। पालक को पहले अच्छे से धो लें दो से तीन बार, उसके बाद इसे कट करें, चॉप करें। पालक का ये सीज़न आ गया, पालक के बहुत टेस्टी इस तरह से सब्जी बनता है, आप ज़रूर ट्राई करें बनाकर। और इसमें हाफ कप पानी डालना है। पानी डालकर ढक देना है तीन से चार मिनट। ढककर इसमें ढककर पकाएं और अच्छे से पक गया, आलू सॉफ्ट हो गए हैं, पक चुके हैं। इसका इसे भूनना है अच्छे से, पानी जो है इसे भून लें। आप मेरे तरीके से आप ज़रूर ट्राई करें इस रेसिपी को, बनाकर देखें। और धनिया पत्ती डाल रही हूँ, धनिया पत्ती डाल के एक मिनट और भूनना है। और प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें मेरे चैनल को। इंडक्शन बंद कर दी हूँ। ये सब्ज़ी तैयार हो गया, इसे बाउल में गार्निश कर रही हूँ। अगर रेसिपी अच्छा लगे तो कमेंट शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें प्लीज़। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।